हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम कुल 45 प्रश्नों को करेंगे जो प्रत्येक परीक्षाओं में अक्सर इनमें से प्रश्न पूछ लिया जाता है और ये सारे प्रश्न कभी न कभी किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं। बार बार रिपीट होते रहते हैं इस तरह के क्वेश्चन और बार बार भूल जाता है व्यक्ति। तो इस प्रश्नों को बिल्कुल याद कर लेंगे, ये प्रश्न आपको जरूर आने वाली परीक्षाओं में मिलेंगे, चाहे वो SAMIKSHA ADHIKARI की परीक्षा या UPPCS की होने वाली परीक्षा है। तो इसमें ये प्रश्न आपको जरूर मिलेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 45 प्रश्न है टोटल। तो पहला प्रश्न है, प्रख्यात सांस्कृतिक केंद्र भारत भवन कहाँ पर स्थित है? तो ये भोपाल में स्थित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत भवन सांस्कृतिक केंद्र भोपाल में स्थित है। सेकंड है, संगीत नाटक अकादमी की स्थापना कब हुई थी? देखिए इस तरह के दो प्रश्न हैं, एक ललित कला अकादमी की स्थापना कब हुई थी और दूसरी संगीत नाटक अकादमी की स्थापना कब हुई थी। संगीत नाटक अकादमी की स्थापना हुई थी 1953 में। फिर से बोल रहा हूँ, संगीत नाटक अकादमी की स्थापना हुई थी 1953 में और वही ललित कला अकादमी की स्थापना हुई थी 1954 में। तो दो आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये प्रश्न पूछ लिया जाता है, अक्सर स्टूडेंट भूल जाते हैं ये इनकी कब ये इनकी स्थापना हुई थी। तो संगीत नाटक अकादमी की स्थापना 1953 में और ललित कला अकादमी की स्थापना हुई थी 1954 में। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स के द्वारा, फोर्ट विलियम कलकत्ता में हुई थी। ये फोर्ट विलियम कलकत्ता में हुई थी, सत्रह सौ चौरासी में हुई थी, विलियम जोन्स के द्वारा हुई थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न और बहुत बार बार पूछा जाने वाला प्रश्न है। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सत्रह सौ चौरासी में। B option is correct. Next है, भारतीय पुरातत्व संरक्षण संस्थान की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण संस्थान की स्थापना हुई थी सबसे पहली बार 1861 ईस्वी में। कब हुई थी? 1861 ईस्वी में पुरातत्व सर्वेक्षण संस्थान की स्थापना हुई थी 1861 ईस्वी में। उसके बाद सेकंड नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद यानी कि एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? तो दो शिक्षा से संबंधित है आयोग, एक यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन और एनसीईआरटी, इनकी स्थापना कब हुई थी यह आपको बिल्कुल याद होना चाहिए। एनसीईआरटी की स्थापना हुई थी 1961 में और यूजीसी की स्थापना हुई थी 1956 में। बिल्कुल याद कर लेंगे, कंठस्थ कर लेंगे इसको। यूजीसी की स्थापना 1956 में हुई थी और एनसीईआरटी की स्थापना 1961 में हुई थी। तो इस प्रश्न का आंसर होगा डी 1961। नेक्स्ट नेक्स्ट है फिर एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो ये विलियम जोन्स ने की थी, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में फोर्ट विलियम कलकत्ता में की थी। नेक्स्ट है, विश्व कला संग्रहों का भंडार किसे कहा जाता है? देखिए राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली में है, सलारगंज संग्रहालय बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये हैदराबाद में है और इसी को विश्व कला संग्रहों का भंडार कहा जाता है, सलारगंज संग्रहालय को, और ये हैदराबाद में स्थित है। हैदराबाद अब कहाँ है? तेलंगाना में है।
इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ पर है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल में है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि हिंदुस्तानी एकेडमी, जिसे भारतीय भाषाओं की रक्षा तथा विकास हेतु स्थापित किया गया था, कहाँ पर स्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो इसका आंसर होगा बी इलाहाबाद, इलाहाबाद में है। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन का मुखा-, मुख्यालय कहाँ पर था? देखिए, एक 1924 में बनी थी हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन कानपुर में, कानपुर में बनी थी, और दूसरी 1928 में बनी थी हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, जो कि 1928 में कानपुर में बनी, सॉरी फिरोज शाह कोटला में दिल्ली में बनी थी। तो इसका मुख्यालय आगरा में था। डी आंसर सही है इसका। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन का मुख्यालय कहाँ था? आगरा में। हुमायूं ने संभल को अपने किस भाई को दे दिया था? बाबर की मृत्यु के बाद बाबर के साम्राज्य को हुमायूं, मतलब बाबर के पुत्रों ने, चार पुत्रों ने आपस में बांट लिया था, जिसमें संभल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्ता हुआ करता था, तो संभल इक्ते को हुमायूं ने अस्करी को दे दिया था। अस्करी, इसका बी ऑप्शन सही है। हेतम का किला, हेतम का किला उत्तर प्रदेश में है। हेतम का किला के अवशेष किस जनपद में है? ये चंदौली जिले में है। इसको भुलैनी किला भी कहा जाता है, भुलैनी फोर्ट भी कहा जाता है। इसके पीछे की एक कहानी है कि इसमें कोई बारात खो गई थी, जब गई थी इसको देखने के लिए तो खो गई थी, तब से इसको भुलैनी किला भी कहा जाता है और कई तरह तरह की मान्यताएं हैं यहाँ पर। तो हेतम का किला के अवशेष कहाँ पर हैं? चंदौली में। ये शेरशाह सूरी के एक सूबेदार थे हेतम खान, उन्होंने ही बनवाया था हेतम का किला। हॉकी दिग्गज मेजर ध्यानचंद का जन्म कहाँ हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये प्रयागराज इलाहाबाद में हुआ था। इलाहाबाद में हॉकी दिग्गज मेजर ध्यानचंद का जन्म हुआ था। उनका जन्म 29 अगस्त को हुआ था और इसी दिन को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस को हॉकी राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? इलाहाबाद में। D option is correct. Harshvardhan का ताम्रपत्र लेख कहाँ से प्राप्त हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट, बांसखेड़ा से प्राप्त हुआ था और ये कहाँ पर है? शाहजहाँपुर, उत्तर प्रदेश में है। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कहाँ की गई थी? हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में कानपुर में की गई थी। तो इसका सी ऑप्शन सही है, कानपुर में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, श्रीनगर में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में सीआरपीएफ तैनात रहती है, तो वहाँ के महानिरीक्षक आईजी के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला आईपीएस अधिकारी का नाम बताइए। तो उनका नाम है चारू सिन्हा। चारू सिन्हा है सीआरपीएफ की पहली महिला महानिरीक्षक के रूप में नियुक्त हुई है।
श्रीनगर की। चारू सिन्हा भी आंसर सही है। वैश्विक नवाचार सूचकांक अभी जारी हुई है। वैश्विक नवाचार सूचकांक में भारत ने पहली बार टॉप 50 देशों में किस स्थान पर जगह बनाई है? तो इसका करेक्ट आंसर सी है, अड़तालीसवें स्थान पर है। कुल 50 देशों में से अड़तालीसवें स्थान पर है ये। Press Trust of India, Press Trust of India के नवनियुक्त अध्यक्ष का नाम बताना है आपको। तो यह है अवीक सरकार, सी ऑप्शन सही है इसका, Aveek Sarkar. Press Trust of India PTI के नवनियुक्त अध्यक्ष हैं Aveek Sarkar. Times Higher Education World University ranking 2021 में विश्व के टॉप 400 में भारत की कितनी यूनिवर्सिटियों को जगह मिली है? तो इसमें टोटल दो यूनिवर्सिटियां हैं जिनको टॉप 400 में जगह मिली है। वैसे ये जो रैंकिंग है जिसमें कम से कम 1200 या 1300 यूनिवर्सिटी, लगभग डेढ़ हज़ार यूनिवर्सिटी को लिया गया है, जिसमें भारत की तिरसठ सिक्सटी थ्री यूनिवर्सिटियाँ हैं। ठीक है, इसमें जो पहली दो यूनिवर्सिटियाँ हैं जो टॉप टॉप फोर हंड्रेड में टॉप फोर हंड्रेड में जगह बनाई है, उसमें पहली है IISc, Indian Institute of Science Bangalore, और दूसरी है आईआईटी रोपड़। आईआईटी रोपड़ दो यूनिवर्सिटियाँ ऐसी हैं जिनको टॉप 400 में जगह मिली है Times Higher Education World University ranking में। फिर है नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट बुक है the big thoughts of little love नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है करण जौहर। करण जौहर हैं the big thoughts of little love नामक पुस्तक के लेखक करण जौहर हैं। सी ऑप्शन सही है। आपको ये बताना है कि अभी हाल ही में चेतन भगत की एक नई बुक लॉन्च हुई है, प्रकाशित हुई है, उसका क्या नाम है? अगर आपको मालूम है तो ज़रूर बताएँ। लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? तो लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक अरविंद घोष हैं। भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस संवत पर आधारित है? यह अभी पिछले बार पीसीएस में पूछा गया था क्वेश्चन। इसके ऊपर दो ऑप्शन थे कि ये भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस पर आधारित है, क्या विक्रम संवत पर आधारित है या शक संवत पर आधारित है, और दूसरा ऑप्शन था कि इसको भारत राष्ट्र भारत की सरकार ने कब अपनाया था। तो इसको उन्नीस सौ सत्तावन में अपनाया गया था। भारत के राष्ट्रीय पंचांग शक संवत पर आधारित है और इसको उन्नीस सौ सत्तावन में भारत सरकार ने अपनाया था। भारत का राष्ट्रीय पंचांग शक संवत पर आधारित है, उन्नीस सौ सत्तावन में भारत ने इसे अपनाया है। निम्नलिखित में से कौन सी कृति रविंद्रनाथ टैगोर की नहीं है? रविंद्रनाथ टैगोर की कृति इसमें से कौन सी नहीं है? आप सभी को मालूम है कि साहित्य का नोबेल पुरस्कार जब किसी भारतीय को पहली बार मिला था नोबेल पुरस्कार, तो साहित्य का मिला था, और वो थे रविंद्रनाथ टैगोर। गीतांजलि के लिए 1913 में इनको मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को। अब उनकी कौन सी कृति इसमें से नहीं है? तो चित्रा, चित्रांगना, द कोर्ट डांसर, ये तीनों ही रविंद्रनाथ टैगोर की कृतियां हैं। केवल कपाल कुंडला नहीं है, और कपाल कुंडला है किसकी? बंकिम चंद्र चटर्जी की। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बंकिम चंद्र चटर्जी की है कपाल कुंडला।
नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन पिंगली वेंकैया, टी ऑप्शन है, उन्होंने तैयार किया था। इसकी चौड़ाई और लंबाई के बीच में, चौड़ाई और लंबाई के बीच में दो अनुपात तीन का अनुपात रहता है और जो बीच में चक्र होता है वो गहरे नीले रंग का होता है। ये पूछा गया है कि किस रंग का होता है, गहरे नीले रंग का होता है, उसमें चौबीस तिलियाँ होती हैं। पिंगली वेंकैया इसका ऑप्शन सही है, राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन तैयार किया था। प्रेम पचीसी, प्रेम पचीसी के रचनाकार कौन है? तो प्रेम पचीसी के रचनाकार हैं प्रेमचंद। प्रेमचंद है प्रेम पचीसी के रचनाकार। प्रेमचंद की बहुत सारी ऐसी किताबें हैं जो बहुत ज़्यादा कॉमन नहीं है, तो वो एग्जाम में पूछ लिया जाता है। जैसे प्रेम पचीसी, गोदान गमन जैसी किताबों का नाम सबको याद रहता है, लेकिन प्रेम पचीसी का नाम याद नहीं होगा। तो ये प्रेमचंद की मशहूर। अच्छा हाँ, इनका मूल नाम क्या था? धनपत राय श्रीवास्तव था। ये भी एग्जाम में पूछा गया है कि इनका मूल नाम क्या है, Dhanpat Rai Srivastava. The wheels of history नामक पुस्तक के लेखक कौन है? द व्हील्स ऑफ हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है ये, ये एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। राम मनोहर लोहिया ने ये पुस्तक लिखी थी, the wheels of history, Ram Manohar Lohia की पुस्तक है the wheels of history. Post office के लेखक कौन है? पोस्ट ऑफिस, पोस्ट मास्टर, घरे बहिरे, ये सब रविन्द्रनाथ टैगोर की ये सब किताबें हैं। पोस्ट ऑफिस तो रविन्द्रनाथ टैगोर की है इसमें से। निम्न अखबारों में से मुख्यतः उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक कौन सा था? न्यू इंडिया एनी बेसेंट की अखबार था, यंग इंडिया महात्मा गांधी का था, लीडर मदन मोहन मालवीय का था। तो मदन मोहन मालवीय का यह अखबार उदारवादियों की नीतियों का मुख्यतः प्रचारक था। झंडा गीत किसने लिखा है? तो झंडा गीत श्यामलाल गुप्त, जिन्हें पार्षद भी कहा जाता है, इन्होंने लिखा है झंडा गीत, श्यामलाल गुप्त पार्षद। अब देखिए हमारे जो संविधान में या हमारे देश में तीन तरह के हैं। एक तो राष्ट्रीय गान, इसको कब अपनाया गया था, इससे प्रश्न बहुत पूछा जाता है कि राष्ट्रगान को कब अपनाया गया था। उसके बाद हमारे देश का प्रतीक चिन्ह को कब अपनाया गया था, ये जरूर पूछा जाता है। और हमारे देश का झंडे को कब अपनाया गया था, तो हमारे देश को झंडे को 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। फिर से रिपीट करता हूँ कि हमारे देश के झंडे को 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। राष्ट्रगान को 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। और जो हमारे देश का राष्ट्रीय प्रतीक है उसको 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक कौन है? देखिए अभी पिछले प्रश्नों में हमने देखा था रविंद्रनाथ टैगोर की कौन सी पुस्तक नहीं है, तो कपाल कुंडला थी, है ना, उनकी वो कृति नहीं थी। उसी तरह से दुर्गेश नंदिनी ये भी बंकिम चंद्र चटर्जी की है और कपाल कुंडला भी बंकिम चंद्र चटर्जी की है। तो उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक कौन है? डी ऑप्शन सही है, बंकिम चंद्र चटर्जी। स्वदेश वाहिनी के संपादक कौन है? तो इसके संपादक हैं, बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन, के रामकृष्ण पिल्लै। स्वदेश वाहिनी के संपादक थे के रामकृष्ण पिल्लै।
किस एक्ट के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई थी? तो इसका आंसर सही होगा बी, इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 के द्वारा गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई थी। और दूसरा है जो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं वो 1935 एक्ट के तहत ये प्रावधान रखा गया था, राष्ट्रपति को ये ताकत दी गई थी कि वो भी अध्यादेश जारी कर सकते हैं। और गवर्नर जनरल को 1861 काउंसिल एक्ट के द्वारा ये ताकत दी गई थी कि वह अध्यादेश जारी कर सकते हैं। निम्न में से किसने सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू की थी? देखिए, प्रेस सेंसरशिप से जुड़े हुए पाँच लोगों का आपको नाम याद रखना है। लॉर्ड वेलेजली, जिन्होंने प्रेस सेंसरशिप लागू की थी, जिसको लॉर्ड हेस्टिंग ने निरस्त किया था। दूसरा, 1878 में लॉर्ड लिटन ने लगाया था प्रेस सेंसरशिप, और जिसको लॉर्ड रिपन ने निरस्त किया था। ठीक है, और लॉर्ड रिपन ने उसको निरस्त किया था। और प्रेस का मुक्तिदाता किसको कहा जाता है, ये आप बताइए। प्रेस का मुक्तिदाता किसको कहा जाता है, कमेंट बॉक्स में बताइए आप। Guilty man of India's partition नामक पुस्तक किसने लिखी है? Guilty man of India's partition नामक पुस्तक भी राम मनोहर लोहिया ने लिखी है। अभी राम मनोहर लोहिया जी की हमने एक और किताब देखी थी, ये दूसरी किताब है guilty man of India's partition, ये पुस्तक लिखी है राम मनोहर लोहिया जी ने। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप के साम्राज्य धराशायी हो रहे थे तो किस एक गवर्नर जनरल ने भारत में ब्रिटिश पताका फहराए रखी? बहुत ही इंपॉर्टेंट। देखिए, लॉर्ड वेलेजली ने सहायक संधि का यहाँ पर बहुत ही बढ़िया से इस्तेमाल किया, सभी राजाओं को अपने कब्जे में लिया, सेनाओं को दे के उनकी सुरक्षा को अपने जिम्मे में ले लिया था। तो इससे पूरा एक बफर स्टेट तैयार हो गया था। अपने जो क्षेत्र के आसपास चारों ओर इन्होंने एक बफर स्टेट तैयार कर लिया था। गोल्डन ग्रेस होल्ड नामक कविता संग्रह की रचयिता निम्नलिखित में से कौन है, यह आपको बताना है। तो ये सरोजिनी नायडू, सरोजिनी नायडू जिनकी कुल तीन किताबें बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, जिसके बारे में एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। Golden grass hold, broken wing और तीसरा है द बर्ड ऑफ टाइम। ये तीन किताबें सरोजिनी नायडू की बहुत ही फेमस है और इन्होंने 1925 कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता भी की थी। लेकिन पहली महिला कौन सी ऐसी है जिन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, तो वह एनी बेसेंट 1917 में अध्यक्षता की थी कांग्रेस की। जब भारत को स्वतंत्रता प्राप्ति हुई थी तो यूनाइटेड किंगडम में निम्न में से किस पार्टी की सत्ता थी? देखिए, इससे दो तरह के प्रश्न पूछते हैं बार बार। किसकी सत्ता थी? लेबर पार्टी की, और कौन प्रधानमंत्री था? तो क्लीमेंट एटली प्रधानमंत्री था और उस समय लेबर पार्टी की सत्ता थी। दो तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं।
किस वर्ष राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को पहली बार गाया गया था? वंदे मातरम को कब गाया गया था और जो हमारा राष्ट्रीय गीत है, राष्ट्रीय गान जनगण मन, उनको कब गाया गया था? ये दो प्रश्न हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को अठारह सौ छियानवे के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था और राष्ट्रीय गान जनगण मन को 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। तो इसका आंसर होगा ए, अठारह सौ छियानवे में के कलकत्ता अधिवेशन में राष्ट्रीय गीत को गाया गया था। बम्बई, मद्रास और कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? बम्बई, मद्रास और कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो ये अठारह सौ इकसठ में तीनों जगह उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। भारत छोड़ो आंदोलन का नारा किसने दिया था? भारत छोड़ो आंदोलन का नारा किसने दिया था? तो ये है यूसुफ मेहर अली। इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन का नारा दिया था, जिसको इन्होंने महात्मा गांधी को सलाह दी थी कि इस नारे को ही पॉपुलर किया जाए, इस नारे को ही स्लोगन बनाया जाए 1942 में। तो इन्होंने महात्मा गांधी को इसको नारा, मेन नारा बनाया था। मुख्यतः मूल रूप से ये यूसुफ मेहर अली ने नारा दिया है। The man who divided India पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत ही important, the man who divided India पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये रफ़ीक जकारिया की बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक है, the man who divided India. Hindenburg रेखा किन देशों के मध्य है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, हिडनबर्ग रेखा किन देशों के मध्य है? तो ये जर्मनी और पोलैंड के बीच की रेखा है। देखिए अगर आप ग्राफ देखते हैं, अगर मैप देखते हैं तो पहले स्पेन आता है, फिर फ्रांस आता है। अगर हम पश्चिम से पूर्व की तरफ जाते हैं तो पहले स्पेन आता है, छोटा सा देश, फिर फ्रांस, फिर जर्मनी, फिर पोलैंड आता है। तो ये जर्मनी और पोलैंड के बीच की जो रेखा है उसको हिडनबर्ग रेखा कहा जाता है, जर्मनी और पोलैंड की रेखा। उनचासवीं समानांतर रेखा किन देशों के मध्य स्थित है? तो ये कनाडा और अमेरिका के बीच में है। उनचासवीं समानांतर रेखा कनाडा और यूएसए के बीच में है। मैनरहीम रेखा किन देशों के मध्य स्थित है? मैनरहीम रेखा रूस और फिनलैंड के बीच में है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैनरहीम रेखा रूस और फिनलैंड के बीच में है। सीज फ्राइड रेखा किन देशों के मध्य है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने जैसे बताया कि पहले स्पेन, फिर फ्रांस, फिर जर्मनी है। तो जर्मनी और फ्रांस के बीच में जो रेखा है उसको हम सीज फ्राइड रेखा कहते हैं। जर्मनी और फ्रांस के बीच में जो रेखा है उसको सीज फ्राइड रेखा कहते हैं। सी ऑप्शन सही है इसका। तो ये टोटल 45 प्रश्न किए थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इन प्रश्नों को याद कर लें, बार बार देख लें। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर 50 प्रश्नों को लेके चलेंगे, जिसमें करंट अफेयर, हिस्ट्री, ज्योग्राफी के प्रश्न होंगे, पॉलिटी के भी प्रश्न होंगे। तो इस तरह करते करते हम बहुत सारे प्रश्नों को कर लेंगे और ये प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। Thanks for watching my video.